Welcome everyone, welcome to my YouTube channel Zero Association. So जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, बेसिक सिविल इंजीनियरिंग और भी बहुत सारे सिलेबसेस में Perpendicular Axis Theorem और पैरेलल एक्सिस थ्योरम काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और बहुत ही फ्रीक्वेंटली पूछी जाती है। तो वही Perpendicular Axis Theorem को मैं थोड़ा इजी वे में समझाने की कोशिश करता हूँ विद the derivation. इस वीडियो को देखने के बाद आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये मेरी गारंटी है। बहुत छोटा सा ही वीडियो रहेगा और बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, दोबारा आपको कभी इसमें कंफ्यूजन नहीं होगा। नाम से ही जैसा इसमें पता कर चल रहा है, Perpendicular Axis Theorem. आपको पता है कि तीन एक्सेस होते हैं, X axis, Y axis, Z axis. तो Perpendicular Axis Theorem ये बोलती है कि जो हम किसी चीज़ की दूरी नाप रहे हैं वो तो एक्सेस से ही नाप रहे हैं, लेकिन उस एक्सेस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस में हम सब वैल्यूज नाप रहे हैं। बस ये ये थ्योरम कहना चाह रही है कि जो भी हम डिस्टेंस किसी, मान लीजिए आप जहां पर खड़े हो वहां से एक्स एक्सेस की दूरी, वाई एक्सेस और जेड एक्सेस की दूरी जो हम नाप रहे हैं वो हम परपेंडिकुलर डिस्टेंस में नाप रहे हैं, ऐसे ही कहीं से नहीं नाप ले रहे हैं, ठीक है। तो बस ये कहना चाह रही है। तो यहां पर स्टेटमेंट लिखा है कि it states if I X X and I Y Y be the moments of the inertia of a plane section about two perpendicular axes meeting at O, O मतलब origin point, the moment of inertia I Z Z about the axis Z Z perpendicular to the plane of the plane and passing through the intersection of I X X and I Y Y is given by, इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है I Z Z equal to I X X plus I Y Y. ये जो कहानी लिखी हुई है ये तो आप कहीं पर भी याद करके लिख देना, बट ये कहना क्या चाह रहा है, ये कह रहा है कि आई एक्स एक्स और आई वाई वाई अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया है आई एक्स एक्स एक्सेस की और वाई एक्सेस की, तो ऑब्वियसली बात है अगर मैं फिगर के थ्रू आपको दिखाऊं तो ये एक फिगर है, मान लीजिए ये एक फिगर है। अब यहां पर ये P जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, इस P point पर हमको परपेंडिकुलर एक्सेस इस P point के लिए निकालना है। ये x axis है, ये y axis है और ये ऊपर वाली z axis है। अब यहां से इसकी परपेंडिकुलर दूरी y है और यहां से y की परपेंडिकुलर दूरी x है और O से r है। तो ये बोलना चाह रहा है कि अगर इससे परपेंडिकुलर दूरी I x x है, इसका मूवमेंट, सॉरी, इसका परपेंडिकुलर एक्सेस जो x की है वो moment of inertia I X X है और y की आई वाई वाई है, तो यहां से जो z axis की दूरी है ये I Z Z equal to होगा I X X plus I Y Y के, ठीक है। तो इंटरसेक्शन पॉइंट जो है O, इससे, इससे यहां से होकर ये जाएगा, तो आर कौन सी डिस्टेंस है ये। अब हमको एक चीज समझ में आ रही है कि यहां पर सब कुछ परपेंडिकुलर की बात हो रही, तो ऑब्वियस सी बात है, और यहाँ पर ट्रायंगल्स भी आपको दिख रहा है कुछ बन रहे हैं, तो यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम बहुत अच्छे से आपके कंसीडरेशन में आएगी। तो यहाँ पर इसकी जो ये जो फिगर बना हुआ है इसकी थ्योरी अगर मैं बताऊं तो consider a small lamina P, ये जो पी है ये एक कोई छोटा सा बॉडी है जिसको मैंने मान लिया, ऑफ एरिया डी ए, ऑब्वियस सी बात है इसका एरिया डी ए बहुत छोटा सा होगा, having coordinates as X and Y, इसका जो एक्स यहाँ से दूरी है और वाई यहाँ से दूरी है तो एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट मान लेता है। Along O X and O I, O X and O I two mutually perpendicular axes on a plane section as shown in the figure. तो सेक्शन जैसा कि फिगर में दिख रहा है। अब now consider a plane O Z perpendicular to the O X and O I, जो एक्स एक्सेस और वाई एक्सेस है उसके परपेंडिकुलर हम एक जेड एक्सेस भी मान लेते हैं, और आर जो है वो डिस्टेंस है कहाँ से, जेड एक्सेस से। जेड एक्सेस से आर डिस्टेंस है कहाँ की, वो जो लैमिना हमने पी माना है, तो वही हमने यहाँ लिखा है। ऐसे माना है कि ओपी जो डिस्टेंस है वो आर के बराबर है। फिगर में आपको दिख रहा है ओपी जो डिस्टेंस है वो आर के बराबर है, हमने यहाँ पर मान लिया। अब इसका एक छोटा सा डेरिवेशन है, मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ, ये थ्योरी है, आप वीडियो पॉज करके इसको लिख लीजिएगा, तो जो भी आपको एग्जामिनर है उसमें फुल मार्क्स आपको मिलेंगे, उसमें कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ पर अगर मैं प्रूफ की बात करूँ तो, तो फिगर की ज्योमेट्री के हिसाब से, so from the geometry of figure, geometry of figure, तो फिगर की ज्योमेट्री से आपको पता चल रहा है वो एक ट्रायंगल है और परपेंडिकुलर एक्सेस हम हर जगह ले रहे हैं परपेंडिकुलर, तो पाइथागोरस थ्योरम आएगी कंसीडरेशन में, तो मैं ये लिख सकता हूं R square will be equal to X square plus Y square. कैसे, मैं एक बार फिगर आपको फिर से दिखा दे रहा हूं ऊपर जो दिया हुआ है, है ना। देखिए R square equal to X square और वाई स्क्वायर, कैसे, क्योंकि ये जो डिस्टेंस है ओ से यहां तक की डिस्टेंस ये भी वाई होगी और ओ से वाई ये जो पॉइंट है यहाँ की डिस्टेंस एक्स है, तो कोई भी एक ट्रायंगल हम ले लेंगे और उससे हम ये कंसी-, ये हम कंसीडर कर सकते हैं कि जो हमारी वैल्यू है वो एक परपेंडिकुलर, अ, जो पैर, अ, हमारा जो पाइथागोरस थ्योरम होता है उसके लिए ऐसा कुछ एक इक्वेशन बन के आएगा, R square will be equal to X square plus Y square. तो और हम ये जानते हैं कि we know that the moment of inertia, the moment of inertia of lamina P about आ एक्स एक्स एक्सेस, जो एक्स एक्स एक्सेस है उससे जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो है I X X will be equal to D A into Y square. अब ये कहां से आया? तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है, यहां पर मैं फॉर्मूला लिख दे रहा हूं सो आपको समझ में आ जाएगा। सो मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है वो होता है एरिया इनटू डिस्टेंस का स्क्वायर। तो फिगर से एरिया हमने जो माना है वो डी ए माना है और y जो है उसकी डिस्टेंस है। आपने फिगर में देखा तो y जो है डिस्टेंस है x axis से, तो y square हमने कर दिया। सिमिलरली अगर मैं x, y axis से बात करूं तो y axis से I Y Y will be equal to D A into X square, क्योंकि y axis से जो डिस्टेंस है वो x है। तो सिंपल मैं इसको यहां पर, और फिर इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन को मैं यहां पर पुट कर देता हूं एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के लिए। यहां पर वैल्यूज जब मैं पुट करूंगा तो यहां पर जो मेरे पास I Z Z की वैल्यू आएगी and I Z Z, I Z Z क्या आएगा, D A into R square, क्योंकि P की दूरी Z से R है तो आर स्क्वायर आएगा, ठीक है। और R हमें पता है, हमने अभी निकाला है ऊपर यहीं पर, ये हमने निकाला, आर स्क्वायर होता है X square plus Y square, तो यहां पर मैं लिख सकता हूं D A into X square plus Y square. Clear, ये ऊपर अभी हमने निकाला है, ठीक है। तो इसके बाद अगर मैं इसका अंदर मल्टीप्लिकेशन कर दूं तो मैं यहां से ये लिख सकता हूं कि D A X square plus D A Y square, और देखिए ध्यान से डी ए एक्स स्क्वायर और डी ए वाई स्क्वायर किसके बराबर हैं, तो सिंपल मैं यहां से लिख सकता हूं I Z Z will be equal to I X X plus I Y Y, ठीक है। प्रूफ हो गया, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कोई बहुत बड़ा ऐसा वो नहीं था कि आपको समझ में नहीं आना चाहिए, ठीक है। आप एक बार वीडियो फिर से अगर नहीं समझ में आ रहा है तो देख लीजिएगा, क्लियर हो जाएगा सब कुछ। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thank you, good bye, take care.